दोस्तो नोश्कास, वागत है सभी का आपके अपने चनेल टेक्नो रेंज में दोस्तो आज एक इस्टार्मेकर की और काली सचाई आप सब के सामने लाने वाला हूँ दोस्तो यहाँ पे इस्टार्मेकर ने बहुत बड़े बड़े वादे किये थी कि भाई आपको पार्टाइम जोब देंगे और जो है आप लोग पैसे अन कर सकते इस्टार्मेकर पे तो यहाँ पे जो है कितना जादा जो है इस्टार्मेकर अपने इस वादे पे ऑनेस्ट है आज के इस वीडियो में आपको complete information देने वाले हैं, पहले वीडियो को आप complete देख लेना, उसके बाद में आप कुछ भी comments करना, और जो भी आप इसके बार में बोलना चाहते हैं, आप ज़रूर अपना comments में राहे ज़रूर लिखना, दोस्तों यहाँ पर इस्टाल में तरफ ए इन्होंने एक policy रखी है, उस policy के साफ से आपको work करना है, तभी आप earning कर सकते हैं, अब इनकी policy इतनी खतरनाक है भाई कि आप जब इसको जानेंगे ना, तो आप बोलेंगे कि भाई मुझे work नहीं करना है, अब दोस्तों यहाँ पर क्या policy है, चलिए हम देख लेते हैं, तो कि यह मेरे में मैंने screenshot लिया है, क्योंकि मेरे में यह notification शो नहीं कर रहा था, तो एक फ्रेंड से मैंने screenshot लिया है, अब दोस्तों जैसे इस notification पर टेच करेंगे, तो यहाँ पर देखने को मिलेगा room host application, और इसको देखने के बाद में यहाँ एक बड़ा सा चार्ट, policy chart के नाम स उसके बाद में, what's the number डालना है, और how long you have been using Instagram यह आपको लिख देना है, इसके बाद में दोस्तों, are you good in communication, क्या आप communication या बाचीत में good हैं, तो उसको S पर लगा देना है, how many hours are you active in party rooms, कितने ज़्यादा जो hours आप active रहते हैं party room में, वो आपको लिख देना है, what do you do normally in multi rooms, multi rooms म आप normally क्या करते हैं, वो भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं, and why we select you to be room host, room host के लिए हम आपको किस लिए select करें, उसका reason आप यहाँ पर डाल सकते हैं, इतना करके आपको submit कर देना है, तो submit तो आप कर देंगे, बहुत ही easy है, इसमें कुछ बताने की जरुरत है नहीं, लेकिन य अलग-लग लेबल के room में अलग-लग target है diamond का, जितना target आप complete कर लेंगे diamond का उस label पे आप पहुँच जाएंगे, जैसे सबसे कम जो label है यहाँ पे G level है, और सबसे उपर वाली लेबल जो है वो 5S है, अब दोस्तों यहाँ पे मैं एक label पहली वाली समझा दूगा और दूसरी आखरी वाली लेबल समझा दूगा, बाकी आप लोग अपने आप समझ लेंगे, क्योंकि सारी लेबल उसी हिसाब से है, दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे जो label first है, मतलब जो सबसे उपर वाली लेबल है 5S, 5S में कुछ इन्होंने ये बोला है कि आपको 10 lakh diamond का target यहाँ पे complete क चाहेंगे तो आपके कितने रुपए जाने वाले हैं, दोस्तों आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं, ठीक है, इसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको मिलने वाला क्या है, ठीक है, आप 10 lakh diamond तो complete कर लेंगे, उसके बाद में आपको मिलेगा क्या, दोस्तों यहाँ पे जो है, USD मिलने वाला है, मिलने वाला है, जो है, डोटलर मिलने वाला है, तोटल लोग वहोगी 7,000 ड़ोलर, ठीक है, अभी मैं आपको सारा कुछ यहाँ पर करके दिखाऊंगा, 7,000 डॉलर यहाँ पर टोटल सेलरी होजाएगी, इसके बाद में दोस्तों यहाँ पे जो है agency का USD कितना बनेगा जो agency होगी उसका USD बनेगा 2000 USD 2000 डॉलर agency का बनेगा प्लस जो captain होगा agency का यहाँ पे उसको 1000 डॉलर उसको मिलने वाले total जो agency की salary होगी वो 3000 डॉलर मिलने वाली है मतलब यहाँ पे total agency की salary 3000 डॉलर होगी और host की salary 7000 डॉलर होगी means यहाँ पे कितने dollars लगने वाले है 10,000 डॉलर लगने वाले है अब यहाँ पे diamond का target कितना है 10 lakh diamonds अब दोस्तों आप लोग समझ सकते हैं कि 10 lakh diamonds करने में किया कितने जादा रुपए आपके based होने वाले है और salary यहाँ पे कितनी मिलने वाले है 10,000 dollars 10,000 dollars की value क्या होती है और इसका duration दिया हुआ है 15 days 30 hours 15 days 30 hours में आपको यह complete करना है उसके बाद ही आपको यह salary मिलने वाले है तो चलिए हम देख लेते हैं सिधा कि यहाँ पे हम convert कर दिया है 10,000 dollars को मैंने convert किया है तो यहाँ में रुपे में आप लोग देख सकते हैं 7,57,000 something रुपे जो है आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं इतने रुपे totally आपको मिलेंगे लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो आपको पैसे based करने पड़ेंगे क्योंकि आपको यहाँ पे 10,000,000 diamond complete करना है ठीक है अब 10,000,000 diamond कितने का हो गया आप लोग खुद अंदाजा लगा सकते हैं मुझे यहाँ पे कुछ भी calculation करने की जरूरत नहीं है अब दोस्तों यहाँ पे मैं सबसे नीचे वाली level को बता देता हूँ जो level G है प्लस बोनस आपको 25 होस्ट को मिलने वाला है टोटल 29 डॉलर जो होस्ट को मिले गा प्लस एजंसी और केप्टन को मिला के total agency की salary six डॉलर होने वाली है अब यहाँ पे आपको जो मतलब होस्ट की salary को मिला के और agency की salary को मिला के thirty five dollars आपको दिये जाएंगे 35 डॉलर जो है यहां पर टोटल सेलरी दिया जाएगा और उसके लिए आपको 2000 डॉलर पहले अंद करने होंगे अब दूस्तों आप लोग समझ सकते हैं इस च्टार मेंगर की पॉलिसी क्या है किस तरह से आप लोगों को यह उल्लू बना रहा है तो ऐसे जो है कि यार जो है मुझे अकेले थोड़ी करना रूम में आल लोग आएंगे मेंबर्स गिप्टिंग करेंगे भाई देको रूम में मेंबर्स गिप्टिंग करेंगे लेकिन वो भी तो पैसे सही रिचार्ज करेंगे तो टोटल आप स्टार मेकर को कितने पैसे दे रहा है उसके वने मातरम